नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे YouTube channel Rintu vlogs में। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आपने साल 1917 में आई फिल्म raja harishchandra देखा होगा तो आपको याद होगा कि ये उस ज़माने की सबसे चर्चित फिल्म थी और इस फिल्म में एक भी डायलॉग नहीं थे। मेरा इस फिल्म में कोई आवाज़ नहीं थी। लेकिन क्या आपने कभी raja harishchandra फिल्म में उन किरदारों के बारे में जानना चाहा है कि raja harishchandra का किरदार निभाने वाले अभिनेता Dattatraya Damodar Dabke थे, जिन्होंने raja harishchandra का किरदार निभाया था? तो आइए हम आपको बताते हैं उनके बारे में। फिल्म में raja harishchandra का किरदार निभाने वाले अभिनेता Dattatraya Damodar Dabke का जन्म 1885 को महाराष्ट्र के दपोली तालुका में हुआ था। उनका पैतृक गांव रत्नागिरी जिले के दापोली तालुका में असूद है। स्कूल की उम्र में ही उन्होंने घर छोड़ दिया और मजबूत शरीर अर्जित करने के लिए सीधे बनारस पहुंच गए। वहां उन्होंने कुश्ती करते हुए हिंदी और उर्दू सीखी। इस दौरान उन्होंने उर्दू नाटकों में अभिनय किया। वो नाटकों में काम करने के लिए मुंबई आए थे। जब वे मुंबई आए तो नाटक का विचार छोड़कर उनकी मुलाकात dadasaheb phalke से हुई। उन्होंने dadasaheb phalke की मूक फिल्म को बनाने की कठिनाई को समझा। फाल्के ने Dattatraya Damodar Dabke की अच्छी शरीर को देखकर उन्हें मुख्य नायक के रूप में raja harishchandra की भूमिका निभाने की जिम्मेदारी दिया। साथ ही फाल्के ने महसूस किया कि दबके में निर्देशन की क्षमता है, इसलिए उन्हें बतौर सहायक निर्देशक के रूप में नियुक्ति किया गया था। दबके निर्देशन और छायांकन, जिसे आज के समय में सिनेमेटोग्राफी कहते हैं, इन दोनों कामों में अपने पांव जमाए। उन्होंने फाल्के के नेतृत्व में पाँच साल तक एक साथ काम किया। raja harishchandra की भूमिका में दबके की खूब सराहना हुई और उन्हें भारतीय सिनेमा का पहला अभिनेता के रूप में जानने लगे लोग। दबके ने फिल्मों में इतना अभिनय किया कि उन्होंने सत्यवादी raja harishchandra, जो 1917 में आई थी, लंकादान 1918, श्री कृष्ण जन्म 1918, दिल फरोश, हुस्न का डाकू, बिमला में अभिनय किया। बाद में उन्होंने फाल्के को छोड़ दिया और 1922 में एक निर्देशक और छायाकार के रूप में द्वारकादास संपत की कोहिनूर फिल्म कंपनी में शामिल हो गए। उस समय उन्होंने द्वारकादास संपत की फिल्म विश्वामित्र मेनका का निर्देशन किया था। इसमें उन्होंने मुख्य भूमिका भी निभाई थी।
बाद में उन्होंने फोटोग्राफी और व्यापार की ओर रुख किया। उन्होंने मामा वरेकर के पुण्यवर हल्ला 1924 और भालजी पेंढारकर के वंदे मातरम आश्रम 1926 की तस्वीरें खींची। अभिनेता के रूप में आए डबके ने बाद में एक बेहतरीन फोटोग्राफर के रूप में अपना नाम बनाया। उन्हें ट्रिक फोटोग्राफी का विशेष ज्ञान था। मौन युग में उन्होंने 50 से अधिक फिल्मों की शूटिंग की। मराठी हिंदी फिल्म निर्माता पांडुरंग नाइक, जो बाद के समय के प्रसिद्ध फोटोग्राफर थे, उन्होंने डबके से फोटोग्राफी की शिक्षा ली। 16 दिसंबर 1946 को भारतीय सिनेमा के पहले नायक का निधन हो गया। दोस्तों, डबके ने इस फिल्म इंडस्ट्री के लिए जो किया है, उसके लिए भारतीय सिनेमा हमेशा उनका ऋणी रहेगा। दोस्तों, अगर आपने इनकी फिल्में नहीं देखी हैं तो इनकी फिल्में देखें और इनके बारे में आप क्या सोचते हैं ये हमें।